तो विल्कम गाजर आज ऐसे ट्रीक के बारें बताऊंगा जिसको करने के बाद आपका ओटो हेट्सोट लगेगा मतलब कि आप किसी भी एंगल से फायर करो आपका हेट्सोट ही चिपकेगा और हाँ गाज आज का पूरा वीडियो सिर्फ यूएंपी गन के लिए है जिहां गाज यूएंपी गन का एक ऐसा संस्रीबिल सेटिंग बताऊंगा जिसको करने के बाद आपका ओटो हेट्सोट लगने लगेगा अगर गाज आप यूएंपी गन से हेट्सोट नहीं मार पाते हो और एका दुका ही हेट्सोट लगता है तो आज का वीडियो देखने के बाद आपको पूरा हेट्सोट ही लगेगा जी हाँ आज आज जो मैं सेंसिर्विड सेटिंग आप लोग को सेट कराऊंगा ये सेंसिर्विड सेटिंग सेट करोगे और आपका यूएंपी गन से हरे गोली हेट्सोट ही लगेगा चाहे गाज क्यों ना आपके पास 2GB RAM का मोबाइल हो या 3GB RAM का मोबाइल हो या 4GB RAM का मोबाइल हो या 6GB RAM का मोबाइल हो आपका हरे गोली NME के head पर ही जाके चिपकेगा देखो गाज आपको यकीन नहीं हो रहा होगा लेकिन आप इस Sensibility Setting को यूज करोगे उसके बाद आपको पता चलेगा भाई 20 भाई ने सही बोला है जी हागाज इस Sensibility Setting को ढूडने में मैंने और मेरे टीम ने मिल करके काफी रिसर्च किया है तो एक बार यूज करके जरूर से देख लेना तो ओके गाज वीडियो में आगे बाद है इस पहले इस वीडियो का एक प्यारासा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ओके गाज सेंसिरिवरी सेटिंग को जानने से पहले मैं एक चीज बताना चाहता हूँ वीडियो के लास्ट में मैंने एक ऐसा ट्रीक बताया है जिसको आपके सेंसिरिवरी सेटिंग को सेट करने के बाद करना होगा ओके गाई सबसे पहले हम लोग बात करते हैं sensitivity setting का सबसे पहले हम लोग बात करेंगे general sensitivity setting का ऐसे general sensitivity setting का क्या काम होता है आप लोग को जोरू से पता होगा अब अपने UMP gun के लिए आपको इस sensitivity setting को set करना है 89 पर अब आज next sensitivity setting है red dot sensitivity setting सारे का सारे sensibility setting बहुत ही important है इसलिए गोर करके देखना तो मैं बात कर रहा था red dot sensibility setting इस sensitive setting को आप set करना 95 पर अब next sensitivity setting है free look sensitivity setting इस sensitivity setting को आप अपने अनुसार set करके रख सकते हो अब बात करें trick का तो guys trick यही है कि आप अपने fire button का size को 45 पर set करना अब आपका headset पानी की तरह लगने लगेगा तो okay guys I hope कि आपको बहुत ज़्यादा help हुआ होगा मैं मिलता हूँ ऐसे ही helpful वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई